तो हेलो गाइस, तो आप लोगों को मैं आज shinchan की एक स्टोरी बताने वाला हूँ जो अभी तक इंडिया में नहीं आई है और ना अभी तक टेलीविज़न पर आई है। तो इस स्टोरी का नाम है फियांजो shinchan एडवेंचर। मूवी की स्टार्टिंग में हमें कज़ामा दिखाया जाता है जो किसी चीज़ से डर के भाग रहा था और जब भी वो पीछे देखता है तो कज़ामा देखता है वहाँ पे एक डेविल है और कज़ामा उससे डर के भाग रहा होता है, पर वो एक सपना होता है। फिर सीन काट के shinchan के घर का दिखाया जाता है जहाँ पे shinchan अपने कपड़े पहनने वाला था और कपड़े ढूंढ रहा था। जब ही shinchan के दोस्त दिखाए जाते हैं जो shinchan के पास आ रही थी। जब ही हमें एक स्कूल दिखाया जाता है जहाँ पे shinchan पढ़ने जाने वाला था। जब ही shinchan की मम्मी कहती हैं कि ये बहुत कर वो टाइट हो गया है, इसे अब तुम नहीं पहन सकते। shinchan कहता है कि आप पहन लो। जब ही shinchan की मम्मी उसे पीट के चली जाती हैं। जब ही जब ही shinchan के डैड कहते हैं कि shinchan का एडमिशन हम इस स्कूल में करवाएंगे, shinchan shinchan का एडमिशन इस स्कूल में होगा तो वो काफ़ी अच्छा पढ़ पाएगा। shinchan का एडमिशन इस स्कूल में हुआ तो वो काफ़ी कुछ सीख पाएगा। हीमा मारी से कह रहे होते हैं जब भी shinchan आता है कि मैं इस स्कूल में नहीं जाऊंगा, पर shinchan के पापा कहते हैं कि ये स्कूल बहुत अच्छा है और यहाँ पे बहुत सारी दीदियाँ भी तुम्हें मिलेंगी। shinchan कहता है तो अब मैं इस स्कूल में ज़रूर जाऊंगा। जब भी वो लोग बात कर रहे होते हैं जब भी सीन काट के दिखाया जाता है कि shinchan वे बस का वेट कर रहा होता है और बस आने वाली होती है। जब भी बस आती है और उसके मम्मी पापा और shinchan चौंक जाते हैं क्योंकि उसके अंदर और कोई नहीं उसके अंदर और कोई नहीं जीटीआर लगा था। जीटीआर एक रोबोट था जो shinchan और shinchan के दोस्तों को लेने आया था। वो अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहा था जब भी कज़ामा की आवाज़ आती है। वो shinchan को बुला रहा होता है कि आ जाओ shinchan, अंदर आ जाओ। जब ही shinchan और shinchan के पापा कह shinchan के पापा बोलते हैं कि बेटा आराम से जाना। जब ही उसकी shinchan की मॉम रो रही होती हैं। फिर जहाँ पे shinchan जा रहे होते हैं सब लोग वहाँ पे सब पहुँच जाते हैं। फिर वहाँ पे उनके एक प्रेसिडेंट बोलते हैं कि ये लो एक कार्ड, ये एक आईडी कार्ड तुम्हारी पहचान है, इसके नंबर्स होते हैं जो बढ़ते जाते हैं तो तुम्हारा प्रमोशन होते जाता है। इसमें काफ़ी कुछ फीचर्स हैं जो तुम्हें मदद करेंगे आगे बढ़ने के लिए। इसमें जब भी वो स्कूल को दिखा रहे होते हैं, जब भी वो स्कूल को देख ही रहे होते हैं कि वहाँ पे जीटीआर लगा होता है जो सब पे नज़र रखता है। जब भी कज़ामा एक भैया से पूछता है भैया आपके इतने सारे पॉइंट्स कैसे? shinchan वहाँ भैया पे गिनने लग जाता है कितने पॉइंट्स हैं आपके। वहाँ पे एक दीदी होती हैं जो गोल्ड मेडलिस्ट होती हैं और shinchan वो प्रेसिडेंट की बेटी जो होती हैं, shinchan उनसे पूछता है ये फ़ोटो आपकी है ना? वो कहती हैं हाँ ये मेरी है, मैं पहले रेस करती थी पर मेरे घुटने में दर्द होने के कारण अब मैं रेस नहीं करती। जब भी दिखाया जाता है कि जो बच्चे प्रमोट नहीं हो पाते, जो बच्चे शैतानियों में रह जाते हैं, वो बच्चों का ऐसा हाल होता है, उन्हें हम यहाँ पर छोड़ देते हैं जो पास नहीं हो पाते। कज़ामा घबरा जाता है और कहता है ऐसा क्यों?
जब ही कहती हैं, ये मेरे पापा ने बनाया है रूल। जब ही वो लोग उसको कज़ामा से पूछते हैं कि बेटा तुम आराम से पढ़ना और आराम से अपने पॉइंट्स गंवाना। जब ही वो कज़ामा कहता है कि हम ऐसे करेंगे दोस्तों की अब हम सब पॉइंट्स कमाने में लग जाएँगे। जब भी वो चैन को दिखता है एक क्लॉक टावर, जब भी प्रेसिडेंट की बेटी कहती है कि इसके पास मत जाना, इस टावर पर जो भी जाता है वो वापस नहीं आता है। जब भी क्यू आर कोड उन सबको पढ़ा रहा होता है, सब पढ़ रहे होते हैं और कज़ामा हर एक जवाब का सही आंसर दे रहा होता है, जबकि shinchan उसका उल्टा कर रहा होता है। जब भी उन दोनों के पॉइंट बढ़ने के बाद वो लोग खाना खाने जा रहे होते हैं, वो लंच टाइम होता है तो वो सब खाना खा रहे होते हैं। जब भी shinchan जा रहा होता है प्रेसिडेंट की बेटी के पास खेलने, और वो लोग वहाँ से बर्गर लेके आते हैं और उसे खाने लग जाते हैं। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना और part 2 चाहिए तो कमेंट करना।